Hello and welcome to DIVINE CONNECTION. कैसे हैं आप सब लोग? बहुत ही क्विक वीडियो मैं बना रही हूँ। मैं एक्चुअली कुछ काम कर रही थी, मैं ये वीडियो नहीं बनाना चाह रही थी, लेकिन बार बार इंट्यूशन मुझे आ रही थी कि बोलना है, ज़रूरी है, तो मुझे लगा चलो बोल देते हैं। तो एक चीज़ बोलना है मुझे आपको कि देखिए, ये जो मंथ है, ये जो फरवरी मंथ चल रहा है, हम सब जानते हैं प्यार का यू नो मंथ होता है, प्यार का मौसम रहता है ये, क्योंकि कलेक्टिव एनर्जी जो होती है ना वो प्यार की होती है। वैलेंटाइन डे आता है, प्यार वाले बहुत सारे दिन आते हैं, तो हर किसी के अंदर एक फीलिंग आती है प्यार वाली। अब मैं यहाँ पर वो लबी डबी प्यार की बात नहीं कर रही हूँ, हस्बैंड वाइफ या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाले प्यार की ही बात नहीं कर रही हूँ, वो तो है ही ऑफ कोर्स, लेकिन एक डिवाइन लव या एक कहते हैं ना कि आप किसी चीज़ को देखें और आपके अंदर से प्यार आए। भले ही आप एक पत्थर को देखें, आपके अंदर से वो प्यार आए, आप एक पेड़ को देखें, आपके अंदर से वो प्यार आए, आप किसी यू नो एनिमल को देखें, आपके अंदर से प्यार आए। ये है कि आपका जो दिल है वो प्यार से भरा हुआ है, हर किसी के लिए आपके अंदर प्यार है। तो ये जो कलेक्टिव एनर्जी है ना वो प्यार वाली है। Love is in the air, इसीलिए बोला जाता है फिज़ा में, हवा में प्यार ही प्यार है। तो ये जो मंथ है वो बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है। तो पहली बात तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैलेंटाइन डे है, फरवरी मंथ होता है, प्यार का मंथ होता है, तो सबके अंदर वो प्यार वाली एनर्जी होती है। दूसरी चीज़, क्यों ये जो मंथ है वो इतना इम्पॉर्टेंट है इस बार, क्योंकि साल का पहला पोर्टल और सबसे इम्पॉर्टेंट पोर्टल 2222 सेकेंड फरवरी को ओपन हो चुका है, जो यूनिवर्स ने आप सबके लिए ओपन किया है। ये पोर्टल जो है, मैं इसकी गहराई में नहीं जाऊंगी कि क्या है ये चीज़, क्योंकि ये चीज़ फिर बहुत अलग हो जाएगी समझाना। तो मैं आपको सिर्फ इतना समझा देती हूँ कि यूनिवर्स ने आपके लिए मैनिफेस्टेशन डोर ओपन कर दिए हैं। अगर आप बहुत टाइम से कोई टेक्निक लगा रहे हैं लेकिन आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा, मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो कुछ, तो आपकी मैनिफेस्टेशन पावर इन दिनों बढ़ने वाली है। मैंने पहले एक वीडियोस बनाए थे जब 11/11 पोर्टल ओपन हुआ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्टल था और उतना ही इम्पोर्टेंट पोर्टल है इस बार। और 20 दिन के लिए इस पोर्टल को ओपन किया गया है, सेकेंड फेब से 22 फेब तक ये पोर्टल ओपन है। तो अगर अभी भी लो वाइब्रेशन में हो, अभी भी नेगेटिव इमोशंस को लेकर जी रहे हो, प्लीज़ उन चीज़ों को साइड में कर दो, क्योंकि ये मैनिफेस्टेशन का टाइम है। इस टाइम जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हो ना, चाहे प्यार हो, आपकी हेल्थ हो, या आप खुद को सेल्फ लव में लाना चाहते हो, हर चीज़ के लिए परफेक्ट टाइम है। तो प्लीज़ अपनी एनर्जी पर ध्यान दो, अपनी वाइब्रेशन को हाई करने में लग जाओ। किसी भी तरीके से अपनी वाइब्रेशन को हाई रखो, क्योंकि मैनिफेस्ट चीज़ें तभी होंगी जब आप हाई वाइब्रेशन में होंगे। लो वाइब्रेशन में मैनिफेस्टेशन नहीं होता है। तो अपने आप को सिर्फ क्या करना है, हाई वाइब्रेशन में लेकर आना है और मैनिफेस्टेशन अपने आप होगा, क्योंकि ये टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पावरफुल है। यूनिवर्स खुद आपको आपकी विश देना चाहते हैं, बस आपको तैयार रहना है। और तैयार कब रहेंगे? जब आप अपनी वाइब्रेशन को हाई करेंगे, जब आप सेल्फ लव करेंगे। कुछ भी करो, जिन भी चीज़ों से आपको लगता है आपको खुशी मिलती है, वो चीज़ों पर ध्यान दो। आपको डांस करना अच्छा लगता है, डांस करो। आपको गाना गाना अच्छा लगता है, गाना गाओ। कोई इंसान है जिससे आपको बात करना बहुत पसंद है, उससे बात करके, उससे मिलकर आपकी वाइब्रेशन हाई हो जाती है, तो ऐसा करो, कुछ भी करो। कुछ भी नेगेटिव सिचुएशन, आपकी हेल्थ ख़राब है, आपका पार्टनर आपसे अलग है, या कुछ भी नेगेटिव चल रहा है, प्लीज़ इस टाइम ध्यान मत दो, अच्छी चीज़ों पर ध्यान दो। अपने पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को लिखना शुरू कर दो। जो जो पॉजिटिव चीज़ें हैं आपकी लाइफ में, उनके लिए थैंक यू करना शुरू कर दो। किसी भी तरीके से अपनी वाइब्रेशन को हाई करो, सेल्फ लव में आ जाओ। बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है ये, इस मौके को गंवाना नहीं, ठीक है? तो डिप्रेशन, रोना धोना, नेगेटिविटी, इन सबको भूल जाओ और पॉजिटिव रहो, सेल्फ लव रहो करो, खुश रखो खुद को और सबको। और एक चीज़, कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो मैंने कल के वीडियोस, वीडियो जो मैंने डाला था उसमें भी मेंशन की थी इस मंथ की, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो। तो वो है सेकेंड ऑफ फैब, जो कि मेंशन मैंने नहीं की थी क्योंकि वो निकल गई है, और आपका ट्वेंटी फैब, इलेवन फैब और ट्वेंटी टू फैब। तो बहुत इंपॉर्टेंट डेट्स हैं इस मंथ की। ये कुछ ना कुछ सरप्राइज़ आपको यूनिवर्स ज़रूर देने वाले हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। बस तैयार रहो सरप्राइज़ के लिए, अपने आप को तैयार रखो, हाई वाइब्रेशन में रखो और सेल्फ लव करते रहो। Thank you so much for watching my video. Bye.